Hello everyone, Lakshya YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम अपने इस वीडियो में बात करने वाले हैं Special Education टीचर को लेकर rci द्वारा जारी किए गए नए सर्कुलर के बारे में। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Special Education टीचर की जो गाइडलाइंस है उनको लेके और उनसे रिलेटेड जितने भी कोर्सेज हैं तो उनके संबंध में rci द्वारा समय-समय पर सर्कुलर जारी किए जाते हैं और जितने भी डिसीजन होते हैं तो वो सभी rci द्वारा ही निर्धारित किए जाते हैं। तो अभी एक नया सर्कुलर आया है rci की तरफ से, जिसमें बताया गया है कि जो Special Educator का गैप है तो उनको फिल किया जाएगा। इनका मानना है कि हमारे देश में अभी भी Special Educator के लिए बहुत गैप है और बहुत कमी है Special Educator को लेके, तो उसको फिल करने के लिए इन्होंने बोला है कि जो Institutes हैं तो उनमें सीट बढ़ाई जाएगी। अब तो सीट बढ़ाने के इन्होंने आदेश दिए हैं और साथ ही साथ बोला है कि ये उन इंस्टीट्यूट के साथ मिलके तो Pilot Project शुरू करेंगे और फिर अगर इनको ये सही लगता है तो आगे फिर फर्दर डिसीजन लिया जाएगा। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आप में से बहुत सारे साथी ऐसे होंगे जिन्होंने Special Education से संबंधित कोर्सेज किए हुए होंगे और अभी भी बहुत से ऐसे Special Education टीचर हैं जिन्होंने कोर्सेज कर लिए हैं बट वो वैकेंसीज का वेट कर रहे हैं। और सबसे ज़्यादा बेरोजगार Special Educator ही बैठे हुए हैं, क्योंकि अभी तक भी कुछ स्टेट्स को छोड़ के बहुत सारे स्टेट ऐसे हैं जहां से Special Education टीचर की रिक्रूटमेंट के नोटिफिकेशन नहीं आए हैं। बट rci का कुछ और ही मानना है। इनके द्वारा कहा गया है कि Special Educator का बहुत बड़ा गैप है जो कि फिल नहीं हो पा रहा है, तो इसी को देखते हुए ये सीट बढ़ाने का डिसीजन ले रहे हैं। और आप सभी जानते हैं कि अभी तक अगर ये किसी भी इंस्टीट्यूट को मान्यता देते थे तो 30 से 35 सीट से, सैंक्शन की जाती थी और उनको देखते हुए ही कितने सारे Special Educator अभी भी बेरोजगार हैं और अगर ये सीट बढ़ा देंगे तो ये बेरोजगारी की दर और भी बढ़ जाएगी, क्योंकि जहां जिस इंस्टीट्यूट से अभी 30 स्टूडेंट निकलते हैं एक साल में, उस इंस्टीट्यूट से आगे 60 स्टूडेंट तक निकलने का इन्होंने प्रोविजनल प्रोविजन बना दिया है। तो आप देख सकते हो कि जब डबल स्टूडेंट निकलने लगेंगे एक इंस्टीट्यूट से तो कितनी बेरोजगारी बढ़ जाएगी, क्योंकि ये वैकेंसीज निकाल नहीं रहे हैं। rci को जिस चीज़ पे एफर्ट लेने चाहिए वो चीज़ कर नहीं रही है कि जो वैकेंसीज निकलवानी चाहिए तो उनसे रिलेटेड कोई भी आपको नोटिफिकेशन देखने को नहीं मिलता। बट अपने जो पैसे इनको बनाने होते हैं जहाँ से, तो उस चीज़ को लेके ये टाइम टू टाइम सर्कुलर जारी कर, करते रहते हैं। तो चलिए देखते हैं एक बार ऑफिशियल नोटिफिकेशन कि उसमें क्या कहा गया, उसके बाद फिर बात करते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, साथ में अपने सभी साथियों के साथ शेयर भी कर दें। तो जैसा कि आप ये देख रहे हो, ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया है rci की तरफ से और इसमें बोला गया है कि काउंसिल ने जो रिप्रेजेंटेशन है रिसीव्ड की है और वो थी regard to enhancement of seats in the existing institute for the council offering diploma और बीएड Special Education courses को लेके। तो जो पहले से एग्जिस्ट हैं Institutes, तो उनमें इन्होंने बोला है सीट बढ़ाने को लेके, तो रिप्रेजेंटेशन मिली है इनको जो कि डिप्लोमा और बीएड Special Education को लेके है। तो उसके बाद इन्होंने बोला कि इन्होंने डिसाइड किया है कि ये जो एग्जिस्टिंग इंस्टीट्यूट हैं तो उनमें सीट बढ़ाई जाएगी और जो bridge the gap of Special Educator, तो इन्होंने बोला कि जो गैप है उसको फुल करने के लिए, फिल करने के लिए तो ये, ये डिसीजन ले रहे हैं। और साथ में इन्होंने बताया कि इन्होंने फ्रेश प्रपोजल के लिए मना कर दिया है, क्योंकि अब जैसे कि इन्होंने बोला था कि इंटीग्रेटेड कोर्स स्टार्ट होने की वजह से ये फ्रेश प्रपोजल नहीं लेंगे डिप्लोमा और बीएड को लेके, तो सेशन 2024-25 से इन्होंने ये डिसीजन लिया था। तो इसी को देखते हुए इन्होंने बोला कि हम जो पहले से जो इंस्टीट्यूट है तो उनमें सीट बढ़ाने का ये डिसीजन ले रहे हैं। और साथ ही साथ इन्होंने बोला है कि ये Pilot Project के तौर पे देख रहे हैं और इसमें इन्होंने 33 इंस्टीट्यूट का बोला है कि वहाँ से प्रपोजल मिले हैं इनको, जो कि स्टेट ऑफ Rajasthan से हैं। तो आप देख सकते हो कि Rajasthan में जैसा कि आप सभी ने देखा कि पिछले सेशन में सभी सीट्स फुल हो चुकी थी और जो भी इंस्टीट्यूट थे उनके पास और सीट नहीं थी कैंडिडेट को एडमिशन देने के लिए। और आप सभी जानते हैं कि Rajasthan में कितनी हाई फीस ली जाती है Special Education courses करवाने के लिए। और अब उनको जब दि-, ये दिख रहा है कि बहुत अच्छे पैसे बन रहे हैं इस कोर्स से और नया कोर्स वो नहीं लगा सकते हैं, तो इसलिए उन सभी ने ये रिक्वेस्ट किया rci से और rci उस चीज़ पे मान भी गया। बट इनको मतलब सिर्फ कोर्स करवाने से मतलब है और जो बेरोजगारी दर बढ़ रही है उससे कोई मतलब नहीं है इनको, क्योंकि Rajasthan में Special Education teacher की वैकेंसीज आती हैं, इसलिए वहाँ के कैंडिडेट बहुत ज़्यादा जो Special Education में कोर्सेज कर रहे हैं और इसी को देखते हुए वहाँ के जो इंस्टीट्यूट थे उन्होंने उन्होंने रिप्रेजेंटेशन दी rci को और rci उस पर सहमत हो गया। तो इन्होंने बोला कि ये 50 इंस्टीट्यूट को लेंगे एज ए Pilot Project के तौर पे और जो 33 है उनका इनके पास प्रपोजल भी आ चुका है। तो आप देख सकते हो कि चाहे इंस्टीट्यूट हो या rci हो, सबको अपने अपने पैसे से मतलब है। तो इन्होंने कुछ क्राइटेरिया दिया है कि ये किस क्राइटेरिया के बेस पे अप्रूव करेंगे जो सीट इन्हांसमेंट को लेके। तो स्पेशल स्कूल का बोला है इन्होंने, अगर टेन सीट्स बढ़वानी है तो 55 चिल्ड्रन होने चाहिए जो कि चिल्ड्रन विद डिसेबिलिटीज़ के कंसर्न एरिया में बोला है इन्होंने। साथ में अगर आपको 20 सीट बढ़ानी है तो 65 चिल्ड्रन होने चाहिए और 30 सीट बढ़वानी है तो 75 चिल्ड्रन होने चाहिए। क्लासरूम में बोला है टू क्लासरूम्स होने चाहिए, 50 स्क्वायर मीटर ईच होना चाहिए अगर 10 सीट बढ़वानी है तो, और अगर 20 बढ़वानी है तो दोनों क्लासरूम 65 स्क्वायर मीटर ईच होने चाहिए और 30 बढ़वानी है तो 80 स्क्वायर मीटर ईच होने चाहिए। एमपी हॉल के बारे में बोला है कि 80 स्क्वायर मीटर का होना चाहिए अगर आपको 10 सीट बढ़वानी है। अगर 20 बढ़वानी है तो 100 स्क्वायर मीटर का और अगर 30 बढ़वानी है तो 120 स्क्वायर मीटर का। लाइब्रेरी होनी चाहिए। तो इन्होंने ये क्राइटेरिया दिया है, आप देख सकते हो। अगर आप किसी इंस्टीट्यूट में अपने में सीट बढ़वाना चाहते हो तो आप इस क्राइटेरिया को फॉलो कर सकते हैं। इसके बाद इन्होंने बोला है कि ये सब चीज़ें होनी चाहिए और जो ये डिसीजन है ये अप्रूव्ड किया जाएगा आफ्टर वेरिफिकेशन और इंस्पेक्शन होगा। इंस्पेक्शन के बाद ये जो भी वेरिफिकेशन होगा, अगर उसमें आप इनका जो भी रिक्वायरमेंट है उसको फुलफ़िल करते हैं तो ये फिर डिसीजन लेंगे सीट बढ़ाने के बारे में। और इन्होंने बताया कि ये वन ईयर के लिए होगा जो कि एकेडमिक सेशन के लिए पायलट बेसिस पे, और इसको फर्दर भी ये कंटिन्यू करेंगे आगे अगर इनको सही लगा तो। इसके लिए आपको फ़ीस डिपॉजिट करवानी है rci को। जैसा कि मैं पहले ही आपको बोल रहा था कि इन सभी को अपनी अपनी फ़ीस से मतलब है। rci ने बता दिया कि यहाँ पे आपको फ़ीस सबमिट करवाना है और इसके बाद जिस भी इंस्टीट्यूट में सीट बढ़ेंगी तो वो फिर कैंडिडेट से इस फ़ीस को वसूल करेगा। तो इसके अलावा इन्होंने बोला कि जिन भी इंस्टीट्यूट पे कोई इंक्वायरी है या कोई लीगल उनके ऊपर नोटिस है तो उन, उनको ये मंजूरी नहीं दी जाएगी सीट इन्हांसमेंट को लेके, तो उनके लिए ये नहीं है।
और इसमें इन्होंने बताया कि जो first come first serve basis पे ये करेंगे कि आप अगर पहले अपना प्रपोजल लगा देते हैं तो आपको पहले मिलेगा। और इसके अलावा इन्होंने 50 इंस्टीट्यूट की बात की है कि फ़ेज़ वन में ये फिफ्टी फिफ्टी इंस्टीट्यूट को देंगे और अगर इनको सही लगता है तो ये आगे फिर उसको बढ़ा सकते हैं। तो आप देख सकते हो कि ये नया नोटिफिकेशन आया है जिसमें सीट बढ़ाने की बात की गई है जो पहले से एग्जिस्टिंग इंस्टीट्यूट हैं उनमें। तो इससे मुझे लगता है कि कुछ नहीं फ़ायदा होने वाला है। ये सिर्फ स्टूडेंट को बहकाने वाली बात है क्योंकि उनको बहका के और ज़्यादा से ज़्यादा कोर्सेज अब इनरोल करवाए जाएंगे कोर्सेज में स्टूडेंट, और उसके बाद फिर आप देख ही रहे हो कि वैकेंसीज कहीं आ नहीं रही हैं, तो और भी इसमें कंपटीशन बढ़ने वाला फील्ड में। बाकी आप खुद भी समझदार हैं तो इसके लिए आप rci को मेल कर सकते हैं कि वो ऐसा ना करें, क्योंकि जैसा कि इन्होंने बोला है कि ये गैप को फिल करने के लिए कर रहे हैं ऐसा, बट आप देख ही रहे हो कि कितना सारा गैप है और कितनी बेरोज़गारी दर है। आप इन चीज़ों को rci को बता सकते हैं, आप भी अपना जो रिप्रेजेंटेशन है वो दे सकते हैं। साथ में अगर सभी कैंडिडेट चाहें तो वो मेल कर सकते हैं rci को कि एक बार फिर से वो रिव्यू करें इस डिसीजन के ऊपर और ऐसा ना करें। बाकी अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और अगर आपको मेरे द्वारा दी गई इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए और साथ में शेयर भी कीजिए। Thank you.